तो दोस्तों यह हमारा स्रेज बहुत ही अमेजिंग होने वाला है क्योंकि इस स्रेज में हम बात करने वाले हैं एडिटिंग के ऊपर एडिटर्स एडिटर्स वो जो कहते हैं कि हमारे मैजिसियन से बॉलिवोड के वो पूरा फुटेज उनको मिलतार वो कैसे जादू करते हैं और ऐसे एक जादूगर हमारे हैं मनी जैस्वाल जो हमारे साथ आ जाए है तो सर आपका स्वागत है इस शोव पाट साला में आज हम आपसे बहुत सारी बाते करेंगे एडिटिंग के ऊपर में बिल्कुल फर्स्ट फॉल थैंक्यू बेरी मच फॉर इन्वाइटिंग में तो सर सबसे पहला मेरा यह सवाल है यह एडिटिंग क्या होता है और एडिटर्स क्या करते हैं एडिटिंग इस वेरी इंटिमेट प्रोसेस आई फील और इट्स रियली फैसिनेट्स मीं एडिटि प्रोड़क्शन बोलते हैं वह सबसे इंटिमेट प्रोसेस सबसे क्रीटिव प्रोसेस हैं जहां पर सारा मैजिक क्रीट होता है बिकॉज हमारे पास जितने भी आवर्स ऑफ रॉम मेटिरियल्स होते हैं उसमें से सबसे बेस्ट निकालना होता है वी आर पुलिंग आउट द पर ट्रस्ट करते हैं कि एडिटर है जो भी होगा हम पोस्ट में कर लेंगे ऐसा आपने कई वार सुना भी होगा शूट पर की ठीक है नहीं और एट्सों के विल डू इन पोस्ट यह हमेशा आप सुनते ही होंगे कई बार ऐसा हुआ भी है कि कई स्कृप्टिंग होता है हम इसे लीनियर रखेंगे जब एडिटिंग टेबल भी बैठते हैं और कई वार मांने चेंज भी किया है लीनियर एडिट को नौन लीनियर किया हमने बट यह सब पहले से डिसाइडर होता है इडिए पर दिसाइड कर रहे हैं क्योंकि उसके अकॉर्डिंग कई सारे शौट्स कई सारे शाट से फ्लॉज एडिटिंग थुरूं हटा देते हैं एक्टर काम हो और इन्हेंस हो जाता है लेकिन कई ऐसे डेरेक्टर भी ओते जो एकड़म प्रिसाइस जो सोचते वह शूट करते हो एडिट होता है ऐसे भी होते हैं तो मैं दोनों तरहिके से बोल रहा हूं editing is all about selecting also कितना आप data देख रहे हो आपके mind में सारा data store होना चाहिए और आपको पता होना चाहिए exactly मेरे को यहां से लेना है यहां से cut करना है यह चीज यहां लगेगा और director ने आपको बोला it's not working तो आपको उनको option देना पड़े हैं यह नहीं work करें ठीक है मेरे पस और option है I will show you तो director will select this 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 तो ऐसा होना चाहिए editor को पूरा ready होना चाहिए prepared होना चाहिए it's like going on a war पहले आप vision सुनते हो director का scripting सुनते हो सब team के साथ बैठते हो narration होता है तो उस समय आपके दिमांग में थोड़ा-thोड़ा image clear होते है कि ऐसे करना है और जब shoot होता है जब आप edit पर उसको जब edit करते हो जब first draft आता है director का reaction होता है कि ठीक है it's not working एक draft और करते हैं दो ड्राफ तीन ड्राफ चाह ड्राफ आफ्टर फाइव शिक्स ड्राफ्ट जब director वोलते हैं almost 80% हम लोग है है on the way अब हो जाए तो लगता है कि चलो अब almost हमने achieve किया 90% करेंगे उसके बाद भी मैं satisfied नहीं होता होगी 90% हो गया है और 100% 110% करें क्योंकि मैं चाहता हूँ कि जो film release audience के पास जाए message clear हो film का inspire हो जाए लोग समझ में आजा फिल्म बस यह होता है 100% और कुछ manipulate करें कुछ करें हमेशा लगता कुछ missing है लेकिन मैं आपको एक चीज़ recommend करूंगा suggest करूंगा अपना experience की as an editor as creative artist आपको पता होना चाहिए कि full stop कहा लगाना है आपको हमेशा ऐसे wonder नहीं करते रहना है कि क्या करें और क्या करें ओवर हो जाता है कभी ओवर डू it's really bad as an artist आपके लिए ओवर्डू मच जाए आप एक छोटा सा note add करना चाहूंगा end में editing हम हमेशा hidden process हुआ हम एकदम हमेशा end में end process creative process है पर हम जितना hidden रहते हैं उतना जादा मैं appreciable feel करता हूं क्योंकि screen आप में लोग देखते हैं कभी editor को याद नहीं करते हैं और recognizeable जादा नहीं होता है यह success editor के लिए कि आपकी film दिख नहीं देगी edited है क्योंकि अगर किसी ने बोल दिया कि edited है edit दिख रहा है तो वह editor नहीं है फिर वह editing किया ही नहीं editing वही है कि film खतम हो गई flawless कितना बार मैंने महसूस किया film देखता हूं और हम time note करते है कि या कितनी बड़ी एक घंटा है तो घंटा है पंद्रा मिनट है time note कर रहा है मतलब आप बोर और फिल्म flawless नहीं जा रहा है storytelling का वह grip नहीं पकड़ पा रहे हो दिनों लग जाते हैं एक editing निकालने में और उसके बाद फिल्म release होती है और लोग जब देखते हैं वह जो appreciation कि लोग बोलते हैं कि Manish it's really good अच्छा लग रहा है message it's coming out message वह जो feeling है ना priceless है कि आपने महीनों लगा दिये हैं घंटों hours bad के raw material देखके जो best part निकाला है फिल्म में से और उसके बाद जो लोग appreciate कर रहेगी it's working बस इतना ही it's working nice good यह जो सुनने मिलता है ना it's really satisfying तो देखा दोस्तों आपने editors आपने job को इतना पसंद करते हैं क्योंकि यह बहुत एक creative job है तो जब एक product final product audience तक पहुंसता है तो वह जो एक तरह का job satisfaction मिलता है उनको तो यह उनको काफी emphasize करता है तो इस episode में इतना ही next episode में मिलते हैं और बात करते हैं इसे कुछ और सवाल पूशते हैं मिलते हैं next video में करते हैं